हेलो किड्स, वेलकम बैक तो माई न्यू वीडियो बच्चो आज की वीडियो में हम बनाएंगे बर्गर की एक खुमसूरत पेंटिंग सैंड कलर्ज और गलिटर कलर्ज दी मदद से आईए आज की वीडियो स्टार्ट करते है सबसे पहले मैं बनाने लगा हूँ बर्गर की ब्रैड के उपर लगे हुए तिल तो तिलों को बनाने के लिए हम सिल्वर कलर्ज इस्तवाल करेंगे आईए सिल्वर कलर का गलिटर अप्लाई करते है आप देख सकते हैं सिल्वर कलर का गलिटर जो है वो मैंने अप्लाई कर दिया है तो इसके बाद हम बनाएंगे बर्गर की ब्रैड ब्रैड बनाने के लिए उपर और नीचे वाला हिस्से पर मैं गोल्डन ब्राउन कलर का गलिटर अप्लाई करूंगा यह देखें मैंने गलिटर अच्छे तरीके से स्प्रैड कर दिया है गलिटर अप्लाई करने के बाद जो इजाफी गलिटर होगा उसको हम दुबारा उसी कलर बॉक्स में डाल देंगे वाव वेरी ब्यूटिफूल आप देख सकते हैं हमारी आज की ट्राइंग बहुत अच्छे तरीके से त्यार हो रही है इसके बाद अब मैं जो बर्गर के पैटी हैं उनका एरिया त्यार करने लगा हूँ इसके लिए मैरून कलर चूज किया है यह देखे हमारी ट्राइंग काफी अच्छे तरीके से बन रही है नेक्स टैप में मैं बनाने लगा हूँ बर्गर के लिए लेटिस लेटिस के लिए जो एरिया चूज किया है उसके उपर मैं ग्रीन कलर अप्लाई करूँगा यह देखे ग्रीन कलर का जो ग्लीटर के उसे ने इपर कर दिया है अच्छे त्रीके से और जो इजाफी ग्लीटर है ,इसको ब्लो आउट कर दिया है इसके बाद मैं ऊपर वाले हिस्से में रैड कलर करूंगा जो के कैचप के तोर पे मैं ड्राइंग कर रहा हूँ इसमें वाव आप देख सकते हैं हमारा ये अरिया भी बहुत अच्छे तरीके से त्यार हो गया है बर्गर का जो रिमेनिंग एरिया रह गया है उसमें भी मैं ग्रीन कलर अप्लाई करूँगा देखें इसके उपर मैं पैरेट कलर अप्लाई करने लगा हूँ गलेटर को ब्लॉआउट कर दिया है और जो इजाती एरिया है उसमें भी मैं सेम कलर अप्लाई करूँगा उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो भी आपको पसंद आई होगी हमारी वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर्स के साथ जरूर शेयर किया करें अगर चैनल पर नए है तो हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर ले ताके हर नहीं आने वाले वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके नेक्स्ट वीडियो तक के लिए टेक केर बाई बाई अल्ला हाफिज